राधे कृष्ण दोस्तों, आज का उपाय हमारी उन बहनों के लिए है जिनके पति उनकी बात नहीं सुनते। वो कुछ भी कह लें, पति उन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते और वो चाहती हैं कि हमारा पति हमारी बात सुने। तो आज का उपाय बेहद ही सरल है, बहुत ही आसान सा उपाय है, जिसे हर महिला कर सकती है और इसमें किसी भी तरीके की समस्या नहीं आने वाली है, किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होने वाली है। इसके लिए आपको क्या करना है, आप सिंपली घर में रोटियाँ तो दोनों पहर बनाती होंगी, आपको ये संडे की शाम को करना है। जब आप रात की रोटियाँ संडे को, अब जब आप रात का खाना बनाते हो, रात में आप रोटियाँ बनाते हो, आप सारी रोटियाँ बनाकर रख दीजिए। लास्ट में तवा बंद मत कीजिए, गैस मतलब बंद मत कीजिए, तवा उसके ऊपर से मत उतारिए, ऐसे ही धीमे धीमे जलने दीजिए। अब आप क्या करेंगे, नेल कटर, ब्लेड, किसी भी चीज से अपने उंगलियों के दसों नाखूनों को आप काट लोगे। सारी रोटियाँ बनाने के बाद गैस जल रही है, तवा उस पर चढ़ा हुआ है। अब आपको सारे जो आप नेल्स कट करोगे, आप उनको इकट्ठे करोगे, एक भी नाखून इधर उधर नहीं होना चाहिए। चाहे आप उसको पेपर में काटो या आप स्लेब पर काटो, किसी पे भी काटो, पर पूरे दस उंगलियों के नाखून होने चाहिए। अब आप उनको उसी गरम तवे पे रख दोगे और जिस तरह चने वगैरह भूंजते हैं वैसे ही उनको हल्का हल्का रोस्ट करोगे। आफ्टर रोस्टिंग आप उसको एक पेपर में ले लोगे। व्हाइट पेपर में लेकर के उसके ऊपर अपने हस्बैंड का नाम लिख देना। उस पेपर में रेड पेन से अपने हस्बैंड का नाम लिख देना, व्हाइट पेपर होना चाहिए। अब उसमें अपने नेल्स आप निकाल लोगे। नेल्स निकालने के बाद आप उसको अच्छी तरह से फोल्ड करके जहाँ पर आपके हस्बैंड सोते हैं आप उस पिलो के नीचे रख दीजिए। अगर आपको डाउट है कि मेरे हस्बैंड रात में पिलो उठा के चेक करेंगे तो आप उसको मैट्रेस के नीचे भी जिस जगह आपके हस्बैंड का सर होता है आप रख सकते हो। रखने के बाद पूरी रात उसको रखे रहने दीजिए और सुबह आप क्या करोगे, उसको उठा करके किसी भी मिट्टी के नीचे गाड़ दीजिए, तालाब में डाल दीजिए, कहीं डाल दीजिए। अब आपको हर महीने एक संडे यही उपाय करना है। आप देखिएगा आपको दो तीन महीनों में ही फर्क नजर आने लगेगा। बस ये छोटा सा आसान सा उपाय है। बस याद रखिएगा कि आपको ये संडे को करना है और शाम के समय करना है। जब आप शाम की रोटियाँ बना लीजिए उसके बाद आपको ये उपाय करना है। और आपको हर महीने किसी भी संडे, चार संडे होते हैं, किसी भी संडे आप ये उपाय कर सकते हो। ओके, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।